नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और दोस्तों हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं FUJ और एमिरेट्स ब्लू के बीच खेले जाने वाले आज के t10 मुकाबले के बारे में। तो दोस्तों टीम का कॉम्बिनेशन सेट करने से पहले जानते हैं दोनों ही टीमों का अब तक टूर्नामेंट में कैसा सफ़र रहा है। सबसे पहले यदि बात करें FUJ के बारे में तो तीन मुकाबले इन्होंने इस टूर्नामेंट में खेले हैं और तीनों के तीनों मुकाबलों में इन्होंने जीत दर्ज की है। वहीं अगर बात करें एमिरेट्स ब्लू के बारे में तो तीन मुकाबले इन्होंने भी इस टूर्नामेंट में खेले हैं, जिनमें से मात्र दो मुकाबले जीते हैं और एक मुकाबले में दोस्तों इनको हार मिली है। दोस्तों यहाँ से देखा जाए कौन सी टीम आज के मुकाबले में फेवरेट रहने वाली है तो हंड्रेड परसेंट दोस्तों FUJ टीम आज के मुकाबले में फेवरेट रहने वाली है, क्योंकि दोस्तों इस मुकाबले से पहले भी अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में ये दोनों ही टीमें दोस्तों हेड टू हेड यानी कि आमने सामने दो बार हुई हैं। दो दो बार दोस्तों आमने सामने और दोनों ही बार दोस्तों FUJ की टीम ने यहाँ पर बाजी मारी है। पहला मुकाबला आठ रन से, दूसरा मुकाबला अट्ठाईस रनों से दोस्तों इन्होंने जीता है। यानी यहाँ से भी देखा जाए दोस्तों तो एक बार फिर FUJ टीम यहाँ से फेवरेट रहने वाली है। और साथ ही साथ दोस्तों पिछले टूर्नामेंट में ये टीम ऐसी रही थी जिसने दस मुकाबले खेलने के बाद आठ मुकाबले जीते थे, मात्र दो ही मुकाबलों में हार मिली थी और टेबल रैंकिंग में नंबर एक पर ये टीम रही थी। तो ऐसे में दोस्तों एक बार फिर FUJ टीम आज के मुकाबले में फेवरेट रहने वाली है। दोस्तों हर बल्लेबाज के अपन बैटिंग ऑर्डर के साथ साथ देखने वाले हैं, दो ओवर कौन से बॉलर कंप्लीट करने वाले हैं, साथ ही साथ दोस्तों ग्रैंड लीग में कौन आज के कैप्टन और वाइस कैप्टन की भूमिका निभा सकता है, वहीं दोस्तों डिफरेंट पिक आज आपके लिए कौन हो सकता है, ये सब कुछ इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। और साथ ही साथ दोस्तों यदि आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों TELEGRAM CHANNEL से यदि आप नहीं जुड़े हैं TELEGRAM CHANNEL पर आ जाइए, क्योंकि आफ्टर टॉस दोस्तों जो भी जानकारी मिलती है जब नया प्लेयर कोई टीम में शामिल होता है दोस्तों तो उसके प्लेयर स्टेट्स हम TELEGRAM CHANNEL पर ही प्रोवाइड कराते हैं। ग्रैंड लीग और हेड टू हेड टीम में भी आप दोस्तों आपको यहीं पर मिलने वाली है, इसलिए आप TELEGRAM CHANNEL पर जरूर आ जाइएगा। दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, वीडियो पसंद आती है दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। शुरुआत कर रहे हैं हम विकेट कीपिंग सेक्शन से। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों मोहम्मद बूता के बारे में। तो टॉप ऑर्डर पर दोस्तों ये बल्लेबाज बल्लेबाजी करने आता है। पहले मुकाबले में चौथे, इसके बाद पहले और इसके बाद दोस्तों नंबर चार पर इन्होंने बैटिंग की है और दोस्तों चौथे नंबर पर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस अभी तक कर कर इन्होंने दिया है। दोस्तों अट्ठाईस, बारह और अड़तीस रन तीनों मुकाबले में इनके द्वारा बनाए गए रन हैं। दोस्तों निश्चित तौर पर आपको ये टीम में दिखने वाले हैं, ड्रीम टीम में दोस्तों आज ये प्लेयर आपको दिखने वाला है और हंड्रेड परसेंट आपको इसको लेकर चलना है। वहीं अगर दोस्तों बात करेंगे अपन हम्मद ताहिर के बारे में तो इकतीस परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों शुरुआत के मुकाबलों में इनके बल्ले से रन नहीं निकले हैं, तीन मुकाबले खेले हैं, तीनों मुकाबले में ग्यारह, बीस और दो रन इनके बल्ले से निकले हैं। और अच्छी बात दोस्तों ये है कि टीम के लिए लगातार ये ओपन कर रहे हैं, यानी दोस्तों देखा जाए तो आप ग्रैंड लीग में इस प्लेयर को हंड्रेड परसेंट आज ट्राई करने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों बात करें अभी तक इनके बल्ले से स्कोर बड़ा नहीं निकला है और दोस्तों निश्चित तौर पर प्लेयर काफ़ी शानदार है, अच्छा बल्लेबाज है, निश्चित तौर पर एक पारी दोस्तों इनके ब-, इनके बल्ले से बड़ी आने वाली है, इसलिए आप दोस्तों ग्रैंड लीग में इस प्लेयर को लेकर जरूर चलें।
वहीं अगर बात करें हेड टू हेड की तो आप मोहम्मद बोता को अपनी टीम में जरूर शामिल आज करने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें बल्लेबाजों के बारे में, यहाँ पर पहला नाम आपको दिखाई दे रहा है जिसका नाम है दोस्तों उस्मान खान। लगातार FUJ के लिए नंबर चार पर बैटिंग करते हुए और शानदार परफॉर्मेंस कर रहा है। तीनों मुकाबलों में नंबर चार पर बैटिंग की है और पहले ही मुकाबले में पैंतीस रन बनाए थे। इसके बाद सोलह और लास्ट मुकाबले में इनके द्वारा छब्बीस रनों की पारी खेली गई है। एंड दोस्तों ऐसे में देखा जाए तो ये प्लेयर आपके लिए शानदार पिक रहने वाला है। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे अपन एमिरेट्स ब्लू के फहाद नवाज के बारे में, तो टीम के लिए दोस्तों दो मुकाबलों में नंबर तीन पर बैटिंग की है और एक मुकाबले में ओपन करने आए हैं। दोस्तों तेईस रन पहले मुकाबले में थे, दूसरे मुकाबले में इक्कीस और पहले लास्ट मुकाबले की बात करें यहाँ पर ओपन किया, वहाँ पर ये जीरो पर आउट हो गए हैं। लेकिन बल्लेबाज काफ़ी शानदार है, निश्चित तौर पर दोस्तों आपको स्कोर कर कर देने वाला है। अब देखने वाली बात दोस्तों ये है कि आगे हमारे लिए कैसे प्लेयर आने वाले हैं। ऐसे में दोस्तों हम उनकी पहले बात करते हैं, फिर दोस्तों देखेंगे कौन-कौन से प्लेयर हमें यहाँ से उठाना है। तब बात करें सीपी रिजवान के बारे में, दोस्तों सीपी रिजवान शानदार बल्लेबाज है, टीम के लिए ओपन कर रहा है। पहले मुकाबले में पैंतीस, इसके बाद दो और दोस्तों तीसरे मुकाबले में भी मात्र चार रन बने हैं। लेकिन शुरुआत के दो मुकाबले में बॉलिंग नहीं की है, लास्ट मुकाबले में दो ओवर फेंकने के बाद दो विकेट अपनी टीम के लिए दिए हैं। यानी दोस्तों ऐसा नहीं है कि हर मैच में ये बैट बॉलिंग करने वाले हैं। पिछले मुकाबले में उन्होंने दो ओवर फेंके थे, लेकिन दोस्तों हो सकता है आगे के मुकाबले में एक या दो ओवर ये फेंक सकें। लेकिन दोस्तों अच्छी बात यह है हमारे लिए कि ओपन टीम के लिए करते हैं। ऐसे में दोस्तों आप हंड्रेड परसेंट इस प्लेयर को अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। दोस्तों बात करें आसिफ खान के बारे में, आसिफ खान दोस्तों ऐसा बल्लेबाज है जो सात सौ के करीब दोस्तों रन बना चुका है अब तक टी टेन क्रिकेट में। और दोस्तों बात करें पिछले दो मुकाबलों के बारे में तो वहाँ पर छत्तीस और तीस रन की इन्होंने पारी खेली है। और सबसे अच्छी बात दोस्तों नंबर तीन पर ये बल्लेबाजी कर रहे हैं। पहले मुकाबले में जरूर इनके रन कम थे, लेकिन दोस्तों इसके बाद अपने नाम के अनुरूप इन्होंने परफॉर्मेंस किया है। और दोस्तों एक हंड्रेड परसेंट ऐसी पारी इनकी आने वाली है जो दोस्तों पचास से लेकर सत्तर के बीच इनके रन रहने वाले हैं। दोस्तों बात करें तो टीम में तो आप हंड्रेड परसेंट इनको पिक करने ही वाले हैं। दोस्तों ग्रैंड लीग में जरूर आप इनको ग्रैंड लीग में कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई जरूर कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे अपन अलीशान शराफू के बारे में। जो दोस्तों जो बात करें थोड़ा नीचे आपको देखने वाले हैं, सत्तर परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। पहले मुकाबले में टीम ने इनको ड्रॉप किया, दूसरे मुकाबले में नंबर चार और तीसरे मुकाबले में नंबर तीन पर ये बैटिंग करना है, यानी टॉप ऑर्डर पर बल्लेबाजी कर रहे हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों ये बॉलिंग भी करते हैं। पहले मुकाबले में सत्रह रन इनके बल्ले से निकले, दूसरे मुकाबले में शानदार पचास रन अपने दोस्तों इन्होंने निकाले हैं। बात करें पहले मुकाबले में एक ओवर इन्होंने फेंका था, हालांकि इसके बाद ओवर नहीं फेंका है, लेकिन दोस्तों ये अपने करियर में बॉलिंग करते हैं और ऐसा नहीं है कि दो ओवर कंप्लीट करेंगे दोस्तों, पार्ट टाइम के रूप में ये बॉलिंग करने आते हैं। लेकिन अच्छी बात दोस्तों ये है बल्ले से रन निकाल रहे हैं तो आप इनको अपनी टीम में जरूर शामिल कर सकते हैं। खासतौर पर हेड टू हेड और स्मॉल लीग में आपको इस प्लेयर को लेकर चलना है। अब दोस्तों यहाँ से देखा जाए तो आप, आपने एक उस्मान खान को अपनी टीम में लिया, सीपी रिजवान को अपनी टीम में लिया है, आसिफ खान को अपनी टीम में लिया है, तीन प्लेयर ये हो चुके हैं। और इसके अलावा दोस्तों सराफू को आपने अपनी टीम में लिया है। दोस्तों ज़्यादातर यही सब लोग टीम में लेने वाले हैं। लेकिन बात करें फहाद नवाज के बारे में दोस्तों नंबर तीन पर और पिछले मुकाबले में तो नंबर एक पर बैटिंग करने आए थे। तो दोस्तों इस प्लेयर के बारे में आपको विचार करना ही होगा दोस्तों, क्योंकि इसको आप आराम से ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। और दोस्तों आगे चलते हैं, देखते हैं यदि प्लेयर हमको यहाँ अच्छे नहीं मिलते हैं तो ऐसे में हम फवाद नवाज को हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में लेकर चलने वाले हैं। दोस्तों बात करें ऑलराउंडर सेक्शन से तो यहाँ पर आपको दिखने वाले हैं आर्यन लकरा। दोस्तों आर्यन लकरा के बारे में बात करें तो दोस्तों ये बल्लेबाजी अभी तक इन्होंने एक भी बार नहीं की है, यानी दोस्तों जो इनका देखा जाए बैटिंग ऑर्डर आठ और नवे नंबर पर इनका बैटिंग ऑर्डर आता है। और दोस्तों एमिराट्स ब्लू इतनी अच्छी टीम है कि इनके विकेट ज़्यादा नहीं गिर रहे हैं, तो अभी तक एक भी मुकाबले में इनकी बैटिंग नहीं आई है। बात करें बॉलिंग की तो अभी तक दोस्तों पहले मुकाबले में दो, इसके बाद दोस्तों एक और इसके बाद एक ओवर इन्होंने फेंका है, यानी तीन मुकाबलों में चार ओवर फेंके हैं। पहले मुकाबले में तीन, दूसरे मुकाबले में दो और लास्ट मुकाबले में कोई विकेट इनको नहीं मिला है। यानी ओवरऑल देखा जाए दोस्तों तो पाँच विकेट चार ओवर फेंकने के बाद ये अभी तक ले चुके हैं। यानी दोस्तों सीधी बात यह है कि आप इन्हें हेड टू हेड या स्मॉल लीगों में कैप्टन वाइस कैप्टन बचा बनाने से बचें। इसके अलावा दोस्तों बात करें वसीम मोहम्मद को, ये ऐसा प्लेयर है जिसे आपको कैप्टन और vice captain small league head to head league में बनाना है, क्योंकि अच्छी बात यह है कि हर मैच में लगातार अपनी टीम के लिए ओपन ये करने आ रहे हैं। पहले मुकाबले में अठारह, दूसरे मुकाबले में दो और तीसरे मुकाबले में सत्रह रन इनके बल्ले से निकले हैं। वहीं बॉलिंग की बात करें तो तीनों मुकाबलों में अपने बॉलिंग यानी ओवर कंप्लीट किए हैं। पहले मुकाबले में बात करें तीन, दूसरे मुकाबले में दो और तीसरे मुकाबले में एक विकेट निकाल कर दिया है। यानी ओवरऑल देखा जाए तो तीन मैचों में छः ओवर फेंकने के बाद छः विकेट अपनी टीम के लिए निकाले हैं। तो ये प्लेयर आपके लिए हंड्रेड परसेंट कैप्टन और वाइस कैप्टन की भूमिका में आज के मैच में रहने वाला है। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे उमर फारूक के बारे में। दोस्तों बैटिंग छठवें नंबर पर आती है और FUJ टीम काफ़ी मजबूत है, तो दोस्तों रनों से आप ज़्यादा उम्मीद इनसे ना करिएगा। बात करें लेकिन पहले मुकाबले में बाईस रन, दूसरे मुकाबले में नौ और तीसरे मुकाबले में सात रन बनाए हैं, क्योंकि दोनों ही मुकाबलों में दोस्तों इनको काफ़ी कम गेंदें खेलने को मिली हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि ये बॉलिंग भी करते हैं। पहले मुकाबले में एक ओवर फेंका है, लेकिन अगले दोनों मुकाबले में दो दो ओवर इन्होंने फेंके हैं। और दोस्तों लास्ट ही मुकाबले में विकेट मिला है, इससे पहले इनको विकेट नहीं मिला है। यानी दोस्तों आप इस प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने से बचें, खासतौर पर हेड टू हेड टीम में। लेकिन दोस्तों इसी का यदि उल्टा आप देखें तो ग्रैंड लीग में हंड्रेड परसेंट आप इनको पिक कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें रजत भाटिया के बारे में, काफ़ी ज़्यादा परसेंटेज के लोगों ने काफ़ी ज़्यादा सिलेक्शन परसेंटेज दोस्तों आपको इनका दिखाई दे रहा होगा, लेकिन सिर्फ एक मुकाबले में दो ओवर फेंकने के बाद चार विकेट लिए थे। बाकी इससे पहले बात करें तो एक ओवर फेंका था, कोई विकेट नहीं, और लास्ट मुकाबले की बात करें दो ओवर फेंके हैं, कोई विकेट नहीं मिला है। और वहीं बैटिंग की बात करें दोस्तों अभी तक इनको बैटिंग का चांस नहीं मिला है।
इसके अलावा दोस्तों बात करें अपन जवार और फारिद के बारे में, 10 परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया। दोस्तों यदि आप आर बात कर राहुल भाटिया के साथ जाना चाहते हो दोस्तों तो 100 परसेंट आप इनको छोड़ें और दोस्तों बात करें जवार फारिद के साथ जाइएगा, क्योंकि दोस्तों बात करें बैटिंग ऑर्डर में तो पिछले मुकाबले में दोस्तों पहले मुकाबले में ओपन किया, इसके बाद छठवें और इसके बाद पांचवें नंबर पर बैटिंग करी है, यानी हर मुकाबले में इनकी बैटिंग तो आई है और दोस्तों टीम इनको ऊपर भी प्रमोट कर सकती है। पहले मुकाबले में ग्यारह, दूसरे में बाईस और तीसरे मुकाबले में सात रन इनके बल्ले से निकले हैं। और अच्छी बात दोस्तों ये है कि तीनों मुकाबलों में इन्होंने बॉलिंग की है, हालांकि विकेट नहीं मिला है लेकिन दोस्तों बॉलिंग की है, यानी यदि आप इन दोनों में से कंफ्यूज हैं तो हंड्रेड परसेंट दोस्तों आप जवार फारिद के साथ ही जाइएगा। दोस्तों यहाँ से देखा तो निश्चित तौर पर आपको चार ऑलराउंडर यदि आप अपनी टीम में लेकर चलते हैं तो आपको तीन ही बल्लेबाज यहाँ पर आप खिला सकते हैं। लेकिन यदि आप दोस्तों यहाँ से एक ऐसा प्लेयर है जिसे आप ड्रॉप करें, दस का क्रिएट होने के कारण दोस्तों आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं, जिससे कि दोस्तों आप और इससे अच्छा प्लेयर अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये एक ऐसा प्लेयर है जिसकी बैटिंग अभी तक नहीं आई है। और दोस्तों अब बात करें बॉलिंग की तो बॉलिंग में यहाँ पर आपको कम ऑप्शन मिलने वाले हैं, तो ऐसे में आप नॉर्मल तीन प्लेयरों को आसानी से अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं। सबसे पहले बात करें राजा अकीफुल खान के बारे में, तो ये प्लेयर ऐसा है जिसे आप ग्रैंड लीग में कैप्टन और वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। चार तीन मैच खेले हैं दोस्तों, छः ओवर फेंके हैं और छः विकेट निकालकर टीम के लिए दिए हैं। पहले और दूसरे मुकाबले में एक एक और लास्ट मुकाबले में चार विकेट निकालकर अपनी टीम को दिए हैं। इसके अलावा बात करें दानिश कुरैशी के बारे में, दोस्तों पिछले मुकाबले में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस इन्होंने किया है, यानी देखा जाए दोस्तों तो आप इसे कैप्टन और वाइस कैप्टन जरूर ट्राई करिएगा। तीनों मुकाबले में दो दो ओवर फेंके हैं और दो बात करें शुरुआत के दो मुकाबलों में दो दो विकेट और लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाला है। दोस्तों बॉलिंग काफ़ी शानदार थी, यानी इकोनॉमी भी काफ़ी अच्छा इनका रहा था। बात करें तो अभी तक छः मुकाबले छः ओवर फेंके हैं और पांच विकेट अपनी टीम के लिए निकाल कर दिए हैं, यानी ये दोनों प्लेयर आपको हंड्रेड परसेंट पिक कर कर चलना है। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे अपन मुजीद अमीन के बारे में, जो आपको थोड़ा नीचे दिखाई देने वाले हैं। बहत्तर परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों ये एक ऐसा प्लेयर है जिसे भी इसे भी आप कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों पहले और दूसरे मुकाबले में दो दो ओवर फेंके थे, तीन तीन विकेट दोस्तों इन्होंने निकाल कर दिए हैं। और दोस्तों बात करें तो लास्ट मुकाबले में इन्होंने एक ओवर फेंका है और एक विकेट निकाल कर टीम ने दिया है। दोस्तों यहाँ निश्चित तौर पर यह प्लेयर भी आपके लिए शानदार दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की भूमिका निभा सकता है। इसके अलावा दोस्तों आप थोड़े नीचे आओगे तो आपको दिखने वाले हैं जाहिद अली। चौंतीस परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है, क्योंकि पिछला मुकाबला टीम ने इनको नहीं खिलाया है। दो मुकाबले इन्होंने खेले हैं और दोनों मुकाबलों में दो दो ओवर फेंके हैं। पहले मुकाबले में एक और दूसरे मुकाबले में दो विकेट निकालकर टीम को दिए हैं। यानी आज यदि प्लेइंग मिलती है तो आप इनके साथ जा सकते हैं। बाकी दोस्तों तीन प्लेयर आपको ऐसे मिले हैं जो आप हेड टू हेड और ग्रैंड लीग में आसानी से ट्राई कर सकते हैं। और दोस्तों ऐसे में बात करें तो यदि आप तीन ऑलराउंडर प्लेयर यहाँ से खिलाते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप चार बल्लेबाजों को लेकर चल सकते हैं और विकेट कीपर दोस्तों आप एक लेकर चल सकते हैं। शानदार टीम दोस्तों हेड टू हेड और स्मॉल लीग की आप यहाँ से बना सकते हैं। और दोस्तों यदि वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करने में बिल्कुल कंजूसी ना करिएगा। और दोस्तों कमेंट कर कर बताइए हमारा एनालिसिस आपको कैसा लगा है। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय। लेकिन दोस्तों सब्सक्राइब चैनल अभी तक नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कर दें।